ये जो कंप्यूटर है ना, ये कितने लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड के ऊपर काम कर रहा है, ठीक है, और उस पर कितना ट्रैफिक ले आ रहा है। हाय, ये video आप देख रहे हैं, इसका मतलब है कि आप niche research अभी तक ठीक ठाक से नहीं किया होंगे, ठीक है। तो ये video आपके लिए है और इस video में हम दिखाएंगे कि बहुत इजी तरीके से आप एक अच्छे से नीश कैसे फाइंड कर सकते हैं और उसके अंदर जो कीवर्ड होता है वो कैसे आप फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। वो कीवर्ड जो होंगे ना वो long-tail कीवर्ड होंगे। long-tail का मतलब होता है कि जो शॉर्ट कीवर्ड है उससे थोड़े बहुत वर्ड ऐड करके जो कीवर्ड होता है उसको हम long-tail कीवर्ड कहते हैं। हम लोग यहाँ पर पीसी में जब जाएंगे तब ईच एंड एवरीथिंग डिस्कस करेंगे उसके बारे में। तो, तो एक नीश कैसे होता है, उस नीश के अंदर कीवर्ड कैसे हम लोग फाइंड कर सकते हैं, कंपटीशन एनालिसिस कैसे करते हैं, एक कीवर्ड को आ, कब हम लोग कहेंगे कि ये लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है, ठीक है, और किस कीवर्ड को हम लोग कहेंगे कि ये हाई डिफिकल्टी कीवर्ड है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हम पीसी में आ चुके हैं, यहाँ पर देखेंगे तो niche research कैसे करते हैं और उसके साथ साथ लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड भी कैसे हम लोग निकल सकते हैं। तो चलिए, तो अगर मान लीजिए हम लोग अमेजन एफिलिएट के बेस साइट रेडी करेंगे तो उसके पहले हम लोग niche research करेंगे। तो niche research के बाद हम लोग कीवर्ड रिसर्च करेंगे, ठीक है। तो चलिए अमेजन डॉट कॉम पे जाते हैं। तो <clears throat> पहले एक बात बता देता हूँ कि मैं हम लोग जो करते हैं ना वो मैक्सिमम ही यूएस के जो मार्केट है वहाँ पर ही एफिलिएट करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम अमेजन डॉट कॉम का पर ही जाएंगे। अमेजन डॉट इन तो सब इंडिया के इंडियन के लिए है, तो इंटरनेशनल मार्केटिंग के लिए हम लोग अमेजन डॉट कॉम पे जा रहे हैं। तो अगर आप इंडियन को भी टारगेट करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं अलग से एक video बनाऊंगा, तो आप वो फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग आ चुके हैं अमेजन एफिलिएट में, अरे सॉरी अमेजन डॉट कॉम में। यहाँ पर कैटेगरी बहुत सारी है, ठीक है। तो niche research करने से पहले आपको कैटेग कौन सी कैटेगरी में आपको नीश फाइंड करना है तो वो आपको एक सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं एक नीश को हम लोग आ, इस video में कैसे फाइंड करें। अभी हम लोग जाएंगे होम एंड किचन नीश के, क्योंकि ये मेरा सबसे फेवरेट नीश है, ठीक है। तो चलिए उस पर जाके देखते हैं कि उसके सब कैटेगरी कौन सा है। आयरन स्टीमर के हम ले रहे हैं। तो ये सारे के सारे प्रोडक्ट यहाँ पर आ गए उसके अंदर। तो हम क्या करेंगे, नीश जो हम लोग फाइंड करेंगे ना वो थोड़े नैरो डाउन करके फाइंड करेंगे, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो है वो है होम इम्प्रूवमेंट, तो उसके अंदर है आ, उसके अंदर है आयरन एंड स्टीमिंग, और उसके अंदर एक छोटे से कैटेगरी को पकड़ेंगे तो उसके बेस के हम उसके बेसिस के हम नीश रेडी करेंगे, ठीक है।
तो ये सारे जो है आयरन एंड स्टीमर के अंडर ये सारे के सब कैटेगरी है। तो हम लोग एक एक करके देखेंगे कोई की यहाँ से की नीच मिलता है या नहीं। तो हम देखेंगे कि आयरन बोर्ड कवर में कुछ है या नहीं। देखते हैं, या ये जितने भी सारे प्रोडक्ट है बहुत अच्छे सेल हो रही है। एटीन थाउजेंड की ये यूएस बेस्ड प्रोडक्ट है, तो यूएस में तो बहुत ज़्यादा ही सेल होता है इंडियन से ज़्यादा। कोई भी एक कीवर्ड को पिक करके हम लोग आगे निकलेंगे। तो मान लीजिए कि हम इस प्रोडक्ट को चेक किए, तो यहाँ पर देखिए ये जो प्रोडक्ट का कंपनी है ये निकॉम स्टोर, ये वाला ये नाम के एक स्टोर है अमेजन में, तो ये प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, अगर इसी नीच के, इसका नीच होगा जो मेन नीच होगा ये है आयरनिंग बोर्ड कवर, ठीक है। तो हम लोग अभी यहाँ पर देख सकते हैं कि इसके पहले एक कैटेगरी है आयरन एंड स्टीमर के, उससे पहले है होम एंड किचन। तो ये हो गया सबसे बड़ा नीच, ठीक है। तो उसके अंदर आ गए आयरन एंड स्टीमर, उसके अंदर आ गए आयरनिंग बोर्ड कवर। तो इस ये क्या कर रहे हैं हम लोग, ये नीच को बहुत नैरो डाउन कर रहे हैं। अगर नैरो डाउन हम लोग ऐसे करेंगे तो कंपटीशन बहुत ही छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो as a beginner you have to target very low competitive niche, right. अगर लो कॉम्पिटिटिव का आप स्टार्टिंग में टारगेट करेंगे तो तभी बहुत ईजिली आपको कीवर्ड रैंक करेगा, ठीक है। जब ईजिली कीवर्ड रैंक करना स्टार्ट हो जाएगा ना, तब आप बढ़िया जो कीवर्ड होता है उस पर आप कवर करेंगे। वो मैं इसके बाद जो video बनाऊंगा ना, तो उसके साथ साथ आपको गाइड भी करूंगा कि एक छोटे नीच के अंदर भी एक अच्छे से बड़ा नीच का कीवर्ड भी कैसे हम लोग कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी देखते हैं कि इसके अंदर आ, ये जो नीच हम लोग अभी देख रहे हैं, तो इसके अंदर हम लोग को कीवर्ड निकालना है, ठीक है। तो देखते हैं कि ये कीवर्ड कैसे आता है। तो ये टाइटल हम लोग एक बार चेक करेंगे, स्कॉच रेजिस्टेंस आयरनिंग बोर्ड कवर, ठीक है। तो इसको लेके गूगल में एक बार सर्च करेंगे। तो ये हो गया जेनेरिक कीवर्ड। तो जेनेरिक का मतलब होता है कि ये ये जो क्वेरी है ना, ये विजिटर इस प्रोडक्ट के बारे में आ, इसका इमेज देखना चाहता है क्या इसका कोई और भी इंफॉर्मेशन लेना चाहता है। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि ये खरीदेगा। तो ख़रीदने के लिए कुछ ऐसे स्पेशल क्वेरी होता है, जैसे कि बेस्ट हो गया, रिव्यूज़ हो गया, टॉप हो गया, ठीक है, और वर्सेस, ये ये वर्सेस वो, ये ऐसे वर्सेस टाइप का कोई कीवर्ड आ गए, तभी वो बायर इंटेंट कीवर्ड होता है, ठीक है। जो जो कीवर्ड गूगल गूगल में कस्टमर सर्च करके प्रोडक्ट को खरीदता है उसको बायर इंटेंट कीवर्ड कहा जाता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, बेस्ट वर्ड को ऐड करेंगे और देखेंगे कि कोई अच्छे से नीश साइट यहाँ पर है या नहीं। तो नीश साइट है, हम लोग यहाँ पर सर्च करेंगे तो देखेंगे कि ऑलरेडी हम आ, हम लोगों की तरह और कोई या इस पर काम कर रहे है या नहीं। अगर काम कर रहे हैं और वो लो कॉम्पिटिटिव नीश है तो हम लोग डेफिनेटली उसको फॉलो करेंगे। तो एक प्लगइन हम लोग यूज़ करेंगे, ये मॉज का प्लगइन है, सॉरी एक्सटेंशन है, आ, ये मॉज का एक्सटेंशन है, इसका वैल्यू बहुत ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि ये जो डी ए पी ए सबके यू आर एल के साथ साथ ही बताता है, ये हम लोग हम लोगों को दिखाता है कि एक वेबसाइट का जो डी ए पी ए होता है ना, डोमेन अथॉरिटी और पेज अथॉरिटी, वो कितना है। अगर ट्वेंटी या थर्टी के आसपास होगा तो वो low competitive low competitive site है। इसका मतलब है कि वो उसका लिंक अथॉरिटी उतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है, गूगल में उसका उसका अथॉरिटी ज़्यादा अभी तक नहीं हुआ, तो इसके हिसाब से मॉज ने उस साइट को एक रैंक और एक मैट्रिक्स दिखाया, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि लो कॉम्प लो डी ए पी ए वाला साइट कौन सा है। तो फर्स्ट दो जो साइट है ना वो बहुत बहुत ज़्यादा है। तो ये वाला जो साइट रैंक कर रहा है ये ई कॉमर्स साइट है, ठीक है। ये ई कॉमर्स साइट से हम लोग कॉम्पिटिटिव कंपटीशन नहीं करेंगे, ठीक है। ये क्यों कम क्यों नहीं करेंगे कि ये ये प्रोडक्ट बेस्ड साइट है और हम लोग जो बनाएंगे वो है कंटेंट बेस्ड साइट। तो अगर कस्टमर ये वाला कीवर्ड लेके सर्च करेंगे तो always product based site site नीचे रैंक करेगा और उसके ऊपर <clears throat> उसके ऊपर वो जो इंफॉर्मेशन बेस्ड साइट है ना वो रैंक करता है, ठीक है, यही होता है। तो देखेंगे नीचे और कौन से कौन से साइट यहाँ पर रैंक कर रहे हैं, ठीक है। ये बहुत बढ़िया साइट है मॉम जंक्शन, देखेंगे उसके नीचे ये वाला साइट को एक बार चेक करके देखते हैं कि ये इसका डी ए पी बहुत कम है, तो देखेंगे ये कैसे है। अच्छा, आ, ये it's look like an e commerce site, देखते हैं ये ये कोई कंटेंट लिख रहा है या सिर्फ प्रोडक्ट सेल कर रहा है। हाँ, हमें लग रहा है कि सिर्फ प्रोडक्ट ही सेल कर रहा है, तो ये खुद का अपना ब्रांड है तो वो प्रोडक्ट को सिर्फ सेल कर रहे हैं अपने आ, खुद के ब्रांड के नाम लेके, ठीक है। तो ये हम लोगों का कंप्यूटर नहीं होगा। तो नीचे देखते हैं, ये वाला ये भी नहीं है, ये भी देखते हैं एक बार इसमें या नहीं। तो niche research जो होता है ना वो थोड़ी टाइम कंज्यूमिंग होते हैं। अगर आप एक अच्छे से नीश फाइंड कर लेंगे तो आपका seo का सेवेंटी से एट्टी परसेंट वर्क कंप्लीट हो जाएगा। अगर नीश ही आपका गलत पकड़ लिया, बहुत हाई कॉम्पिटिटिव नीश पकड़ लिया, तो उस पर आप बहुत ज़्यादा काम पड़ना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आपको ऑफ पेज seo में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, गेस्ट पोस्ट और एनी टाइप ऑफ लिंक्स वगैरह वगैरह, तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट हो जाएगा, टाइम भी लगेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, थोड़ी बहुत इन्वेस्ट करके कंटेंट के ऊपर और थोड़ी मेहनत करके उस पर रैंक लेके आएंगे। तो सेकंड पेज में जाते हैं, देखते हैं कि क्या साइट यहाँ पर शो होता है।
ये वाला देखिए, इसमें ये इसको क्लोज़ कर देता हूँ। ये कोई इंफॉर्मेशन बेस्ड साइट है, ये भी ई कॉमर्स साइट है, ठीक है। ये जो ई कॉमर्स साइट यहाँ पर रैंक कर रही है, हम लोग का पॉजिटिव साइन है कि क्योंकि ये जो क्वारी का विजिटर कर रहे हैं ना, वो इंफॉर्मेशन देखना चाहता है, लेकिन ये, ये जो सारी के सारी जो साइट यहाँ पर रैंक हो गया वो मैक्सिमम ई कॉमर्स साइट है। तो, तो अगर हम लोग ई कॉमर्स साइट के ऊपर रैंक करेंगे, सॉरी अगर हम लोग एक नीच बेस्ड साइट रेडी करेंगे तो ई कॉमर्स साइट के ऊपर रैंक कर जाएंगे, ठीक है। तो नीचे देखते हैं कि वो कोई नीच साइट है या नहीं। इसका एक बार देखते हैं। अच्छा, उसके बाद थर्ड पेज में चले गए। अच्छा, ये वाला देखेंगे, ये अच्छा ये एक ही साइट है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये वाला साइट को देखेंगे, डीएपी है 18 के आसपास है, तो इसको चेक करेंगे। और ये वाला ये स्टोर है, ये ई कॉमर्स साइट के होगा। अच्छा, ये वाला भी देखेंगे, इसका डीएपी बहुत कम है। अच्छा, ये वाला भी देखेंगे, इसका डी ए थर्टी सेवन है, इसको भी एक बार चेक करेंगे कि इसका अथॉरिटी क्या है। और लास्ट पेज भी एक बार चेक कर लेंगे। ये वाला भी अच्छे है, इसको भी देखेंगे। ये वाला अच्छा, ये डी, इसका मतलब है कोई जर्मन बेस्ड साइट होगा, इसको छोड़ दीजिए। यहाँ पर देखिए ये बाइंग गाड़ी है, एफिलिएट का साइट है, इसको भी देखेंगे। अच्छा अच्छा ये वाला एक बार चेक कर लेंगे और उसके साथ साथ ये भी। तो ये जो सारे के सारी साइट यहाँ पर शो हो रहा है, तो हम लोग उसको फर्दर एनालिसिस करेंगे कि अच्छे से कीवर्ड या इस न्यूज़ में मिलता है या नहीं। तो पहले जो साइट है एक क्लीन बी डॉट कॉम, इसका डी ए थर्टी सेवन है, पी ए ट्वेंटी नाइन है। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे कि एक साइट का जो आ, पेज है वो कितने सारे पेज गूगल में ऑलरेडी इंडेक्स हो चुका है। अगर गूगल का आ, ये जो पेज इंडेक्सिंग नंबर है ना, अगर कम हो कुछ साइट का, किसी कंपटीटर का, तो इसका मतलब है वो बहुत लो कॉम्पिटिटिव नीच पर काम कर रहा है, ठीक है। तो दिखाएंगे वो फर्दर हम लोग रिसर्च करेंगे तो उसके साथ साथ देखेंगे कि वो क्या होता है। तो ये जो ई कॉमर्स साइट इसका हम लोग क्लोज कर देंगे। तो ये वाला साइट को एक बार चेक करके देखेंगे कितना पेज ऑलरेडी ये गूगल में इंडेक्स कर चुके हैं। तो देखते हैं, अच्छा टोटल 377 राइट। तो ये जो है ना, ये हर वक्त सही नहीं होता, तो हम लोग थोड़ी बहुत पेज जाके चेक करेंगे। अठारह पेज में जाके nineteen, twenty three, twenty seven, thirty one, हाँ ये थ्री जीरो फोर का है। तो पहले हम लोग देखेंगे, पहले हम लोग देखे थे क्या, एक बार देख लेते हैं। पहले देखे थ्री सेवेंटी सेवन, तो ओरिजिनल में हुआ थ्री हंड्रेड फोर के आसपास, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा अमाउंट है, तो इसको हम साइड में रखेंगे। तो देखेंगे और जो साइट यहाँ पर रैंक कर रहे हैं उसका कितने पोस्ट इंडेक्स है। अच्छा, ये इसको भी क्लोज कर देंगे, ये वाला है, इसको साइड में रख देते हैं। तो दूसरा एक साइड लेंगे, ये वाला, इसका मेन डोमेन को चेक करेंगे कितने पोस्ट गूगल में ऑलरेडी इंडेक्स है। हाँ, ये देखिए टोटल 51 यहाँ पर शो हो रहा है। तो हम लोग आगे जाके इसको चेक करेंगे। It's only 40 page, right. सिर्फ 40 पेज इसको राइट इंडेक्स करना पड़ा और ये कीवर्ड भी रैंक कर लिया, ठीक है। तो देखेंगे कि कितने कितने कीवर्ड इस पर रैंक कर रहे हैं और उसका आ, कि ट्रैफिक भी कितना है, ठीक है। तो हम लोग उस पर फर्दर चेक करेंगे। तो ये अच्छा हुआ। अच्छा, तो देखते हैं, तो अभी देख लेते हैं कि इसमें ए सी एम में हम लोग जाएंगे तो जाके देखेंगे टोटल कितने ट्रैफिक यहाँ पर ले रहे हैं। हाँ, तो देखिए 1.6 के अराउंड ये ट्रैफिक ले रहे हैं और टोटल 40 पेज इसका इंडेक्स है, सिर्फ 40 पेज। तो आप इजीली इस टाइप का साइट रेडी कर सकते हैं, ठीक है। सिर्फ 40 पेज को गूगल ने इसको पी इंडेक्स किया और उसके बाद ही ये वो 1.6 के आसपास ट्रैफिक ले रहा है। तो ये टू अभी तो यहाँ पर शो हो रहा है 2021 से ट्रैफिक अच्छे से गेन कर रहा है, ठीक है। हाल में ये वो ट्रैफिक डिक्रीज हो गया। तो हम लोग देखेंगे कि ये जो कीवर्ड है ना, वो कौन से कीवर्ड पे रैंक कर रहे हैं। तो हम लोग तो नीच ऑलरेडी आइडिया हो चुका है कि कौन सी नीच हम लोगों को आ, स्टार्ट करना है, ठीक है। तो हम लोग नीच पकड़ लेंगे कि ये जो नीच है ये वो आयरन का एक नीच है, जहाँ पर हम लोग अभी कीवर्ड फाइंड करेंगे, राइट। तो ये उसके बेस कीवर्ड हम लोग फाइंड करेंगे। तो देखेंगे कि ये जो कंप्यूटर है ना, ये कितने लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड के ऊपर काम कर रहा है, ठीक है, और उस पर कितना ट्रैफिक ले आ रहा है। तो कुछ फिल्टर हम लोग लगाएंगे इसमें लॉन्ग टेल कीवर्ड फाइंड करने के लिए। तो इस पर हम लोग लगाएंगे बेस्ट, और उसके साथ टोटल नंबर ऑफ कीवर्ड इसको लगाएंगे वर्ड काउंट फाइव के आसपास, देखेंगे फाइव वर्ड्स के आसपास कितने कीवर्ड है इसका। थर्टी एट कीवर्ड बहुत बहुत ज़्यादा है। थर्टी एट कीवर्ड के मतलब बहुत अच्छे। तो उस थर्टी एट कीवर्ड को अगर हम चेक करेंगे, ठीक है, तो आइडिया मिल जाएगा कि कौन से कौन से कीवर्ड को ये रैंक टारगेट कर, कर, कर रहा है और उसके आर्टिकल का क्वालिटी क्या है, ठीक है, हम लोग फर्दर उसको भी चेक करेंगे। तो ये वाला देखिए, ये, ये best iron with retractable cord, ठीक है, तो ये कीवर्ड के बेस के ये फर्स्ट पोजीशन पे रैंक कर रहे हैं। तो अभी देखिए, तो हम लोग जब ये साइट को फाइंड किए थे कौन से कीवर्ड में, best best search resistance ironing board cover, right. तो इस कीवर्ड में हम लोग इस, इस कंप्यूटर को फाइंड किए थे जो कि सेकेंड पेज या थर्ड पेज में रैंक कर रहा है, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या देखें, अभी हम लोग देख रहे हैं कि ये जो कीवर्ड है ना, इसको गूगल ने इसको फर्स्ट पेज पे, फर्स्ट पोजीशन पे रैंक कर रहा है। तो देखेंगे गूगल में सर्च करके, हाँ देखिए एकदम फर्स्ट पोजीशन में ये रैंक कर रहे हैं। तो इसका मतलब है ये इस कीवर्ड को, ये जो पहली कीवर्ड था हम लोगों का सर्च कर रहे थे, ये वाला जो कीवर्ड है इस कीवर्ड पे वो नहीं रैंक कर पाए, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, अगर आप लोग फोर्टी या फिफ्टी आर्टिकल टारगेट करेंगे तो इसका ये, ये सब ये मतलब नहीं कि फोर्टी कीवर्ड भी आप लोगों का फर्स्ट पेज में या टॉप थ्री या टॉप टू पे रैंक कर रहे हैं। उसमें भी, उसमें भी अगर टू या थ्री या फाइव कीवर्ड भी अगर रैंक कर जाए ना, तो देखना मत, आपको मालूम नहीं होगा कितना ट्रैफिक आप लोग ले सकते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक उसमें मिल जाएगा। तो इस कीवर्ड पे वो फर्स्ट पेज पे रैंक कर रहे हैं, तो इसका सर्च वॉल्यूम यहाँ पर कितना शो हो रहा है, हंड्रेड टेन, हंड्रेड टेन शो हो रहा है। लेकिन आप एक बार इस कीवर्ड का अगर चेक करेंगे ना, इस यूआरएल को, तो देखेंगे बहुत अच्छे अच्छे कीवर्ड पे वो रैंक कर रहे हैं। तो यही खासियत है लॉन्ग टेल कीवर्ड का, ठीक है। तो देखिए ये सारे के सारे कीवर्ड का जो सर्च वॉल्यूम है आप देखिए, iron with retractable cord four eighty, ठीक है, ये three twenty, forty, one seventy, fifty, ये सारे के सारे कीवर्ड का सर्च वॉल्यूम जो है ना उसके साथ ऐड होगा, राइट। तो ये जो मेन कीवर्ड है उसका, ये जो मेन कीवर्ड है ना best iron with retractable cord, तो ये मेन कीवर्ड के साथ साथ भी ये सारे के सारे कीवर्ड रैंक कर रहे हो, ठीक है। तो एक बार चेक कर लेते हैं कि आयरन विथ ये उसको एक बार चेक कर लेंगे। अच्छा, बेस्ट रिएक्टेबल कॉर्ड आयरन, देखिए वो फिर से फर्स्ट पेज बनाएंगे। तो इसका भी एक सर्च वॉल्यूम है और ये जो कीवर्ड है इसका भी सर्च वॉल्यूम है। तो दोनों कीवर्ड को सर्च वॉल्यूम अगर ऐड करेंगे तो एक अच्छे से सर्च वॉल्यूम आप लोगों को मिल जाएगा। तो जब सर्च वॉल्यूम भी आप ऐसे ऐड हो होते जाएंगे ना, तो ट्रैफिक भी आप ऐसे ऐड कर ऐड होते जाएंगे, तो ट्रैफिक भी ऐसे ऐड होते जाएंगे। तो चलिए इसको फर्दर एनालिसिस करते हैं।
ये वाला जो कीवर्ड है ना, best wrinkle spray for cloth, ये भी एक अच्छा कीवर्ड है। आप इसको भी एक बार गूगल में सर्च करके देखिए ये कौन सा रैंक कर रहा है। ये वाला, ये जो सेकंड पेज रैंक है, तो इस हम लोग चेक करेंगे कि ये जो कीवर्ड पर रैंक कर रहे हैं ना, तो इस कीवर्ड का जो कंटेंट है वो कितना है, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग एक video बनाएंगे जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि एक कंटेंट का स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, एक कंप्यूटर का कंटेंट स्ट्रेटजी क्या होता है, वो हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। तो वो कंटेंट के बेस के ऊपर हम लोग अलग से video बनाएंगे। तो अभी सिर्फ देखते हैं कि कितने अमाउंट का, सिर्फ 2000 वर्ड का कंटेंट है, तो ठीक है, इतने कोई बड़ी बात नहीं है। तो हम लोग चेक करेंगे इसका जो मेन कीवर्ड है ये कैसे इसको ऑप्टिमाइज़ किया है। ये इसका मेन कीवर्ड होगा, तो सिर्फ दो बार ही यूज़ किया है। तो आप देखेंगे तो ये अगर इसका मेन कीवर्ड है तो ये ठीक ठाक ऑप्टिमाइज भी नहीं किया, ठीक है। तो इस कीवर्ड के ऊपर अगर आप काम करेंगे ना, तो अगर इस कीवर्ड को ठीक ठाक ऑन पेज seo आप कर लेंगे तो इससे ऊपर आप रैंक करेंगे, ठीक है। तो चलिए आ, उसका फर्दर एनालिसिस जारी रखते हैं। अच्छा, तो इस कीवर्ड को हम लोग एक बार चेक करेंगे टोटल टाइटल में कितने सारे साइट टारगेट करें, ठीक है। इसके लिए हम लोग सर्च करेंगे ऑल इन टाइटल और कीवर्ड के साथ। तो देखिए ओनली आठ रिजल्ट यहाँ पर शो हो रहा है, ओनली एट रिजल्ट। तो आप सोच सकते हैं कितना लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है ये, ठीक है, बहुत ही लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है। तो इस टाइप का कीवर्ड को अगर आप रैंक कर लेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे अच्छे ट्रैफिक मिलेंगे, ठीक है। तो इसका अभी प्रोडक्ट प्राइस भी हम लोगों को देखना चाहेंगे। और एक बात, प्रोडक्ट प्राइस के ऊपर आप पहले मत जाइए, ठीक है, क्योंकि पाँच दस डॉलर का अगर प्रोडक्ट का प्राइस हो गए, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा है। क्योंकि ये जो ये, इस टाइप का प्रोडक्ट है ना, वो हॉट केक हॉट केक जैसे तरह सेल होता है ना, वैसे सेल होता है। प्राइस कम है और विजिटर इसको लेने में कोई दिक्कत भी नहीं होगा, क्योंकि इसका प्राइस कम है और ये रेगुलर नीड के तरह होगा, ठीक है। तो बिना किसी दिक्कत के ये वो खरीद सकते हैं। अगर आप लोग इनिशियल स्टेज में ही हाई टिकट प्रोडक्ट लेना स्टार्ट कर दे, जैसे कि टॉनियो कवर हो गया। टॉनियो कवर का मतलब है ये ये जो जो आ, कार में लगाते हैं, इसको कहते हैं कि ये वाला। अगर ये वाला आप लोग स्टार्ट कर दिए ना, ये इसमें तो इस नीच पे भी हम लोग काम कर चुके हैं, तो इसको प्रॉफिट भी ज़्यादा मिल रहा था। तो इसका प्राइस बहुत ज़्यादा है अमेजन में। तो आपको दिखाते हैं इसका प्राइस कितना है। अगर किसी फ्रेंड ने आपको कहा कि आप बहुत हाई टिकट प्रोडक्ट पे काम करना स्टार्ट कर दो, तो मैं कहूँगा आप गलत गलत ये स्पेस पे जा रहे हैं, ठीक है। इसका प्राइस बहुत ज़्यादा होता है।
अभी तो यहाँ पर क्या हुआ, ये देखिए 475 का हो गया, ठीक है, 199, इससे भी ज़्यादा होता है, ठीक है, 1000 के आसपास भी हो जाता है इसका प्राइस, ठीक है। तो इस टाइप का प्रोडक्ट जो है ना वो एक आदमी बहुत सोच समझ से खरीदता है, लेकिन इस टाइप का प्रोडक्ट जो प्राइस मिड रेंज के आसपास होता है वो इजीली सेल हो जाए। तो एक नीच जो आप सिलेक्ट कर रहे हैं तो उसका भी एक क्राइटेरिया होता है कि जो आप प्रोडक्ट को सेल सेल करना चाहते हैं आपके वेबसाइट के थ्रू, तो उसका भी एक प्राइस रेंज अच्छे से होना चाहिए। बहुत ज़्यादा प्राइस रेंज वाले प्रोडक्ट को आप मत पकड़े। तो ये वाला साइट हम लोग देख लिए, ये वाला साइट, तो और एक साइट देखेंगे आयरन ग्लव, तो इसका भी एक बार गूगल में चेक करेंगे टोटल कितने पोस्ट इंडेक्स है, 121। तो फर्दर चेक करेंगे एग्जैक्ट कितने अमाउंट, कितने पोस्ट यहाँ पर है, 115, राइट। तो पहली वाला जो, सेकंड वाला जो साइट था ना, ये वाला कहाँ गए, ये वाला जो साइट था इससे ज़्यादा पोस्ट ये वाला साइट कर रहा है, ठीक है, आयरनिंग लैब, और ये था आयरनिंग ब्लॉग। तो देखेंगे कि ये कितना ट्रैफिक उठा रहा है गूगल से। तो ये 7000 कीवर्ड अभी रैंक कर रहे हैं और 12000 के आसपास ये ट्रैफिक ले रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो हम लोग उसको फर्दर अगर चेक करेंगे कौन से कौन से कीवर्ड पे रैंक कर रहे हैं, तो देखेंगे, इसको फिल्टर लगाएंगे और उसका कीवर्ड लेंथ भी ज़्यादा कर देंगे, जैसे कि हम लोग लॉन्ग टेल कीवर्ड चाहिए, ग्रेटर देन 5 करेंगे, तो देखेंगे बेस रिलेटेड कितना लॉन्ग टेल कीवर्ड कितना रैंक कर रहा है इसका। अब देखिए 311, तो आप सोच सकते हैं कि कितने सारे कीवर्ड जो लॉन्ग टेल है, आप हैरान हो जाएंगे, इतने सारे कीवर्ड हैं। हाँ, आपके सामने ही हम लोग ये हम दिखा रहे हैं कि कितने लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड पर आप लोग काम कर सकते हैं, ठीक है। तो आप एक कीवर्ड को आप यहाँ पर चेक कीजिए, ठीक है, ऑल इन टाइटल पे जाइए, देखिए सिर्फ एक है, कोई नहीं है। तो आप टाइटल पे कोई नहीं है, तो इसका मतलब है बहुत लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड। तो अगर आप इसमें चेक करेंगे ना तभी आपको पता चल जाएगा कि ये है इस कीवर्ड का एक्चुअल कम। ये वाला जो कंप्यूटर ये हम लोग नहीं देखते, ये ये जो है ना ये उतना खास रिजल्ट नहीं दिखाते, हम लोग मैनुअली उसको फर्दर एनालिसिस करेंगे, ठीक है, तभी जाके उसको ये करेंगे। तो आप देखिए ये जो कंज्यूमर फोरम टाइप का साइट है, एक बार चेक कर लेते हैं, सॉरी इसको चेक करेंगे। अच्छा ये जो है ना best garment river dot com, ये हाँ तो देखिए ये वाला जो साइट है ये रैंक कर रहा है उस कीवर्ड के आसपास। तो इसका अगर टोटल पोस्ट चेक करेंगे, देखेंगे कितना पोस्ट इंडेक्स है इस साइट का। 69 यहाँ पर है, ओनली 22, सिर्फ 22, राइट। तो आपके सामने ये हम दिखाएंगे, दिख रहा है, दिखाई रहा है कि एक लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड को आप कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो ये जो साइट है ना, सिर्फ 22 पोस्ट करके ये जो कीवर्ड पर रैंक कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो के डी वगैरह जो यहाँ पर शो होता है ना, वो राइट नहीं होता, तो आप लोगों का मैनुअली रिसर्च करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो सारे बैकलिंक का फंडा है, ठीक है, तो बैकलिंक का तो एक अलग से रैंकिंग फैक्टर होता है, वो तो हम इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन उसके बाद भी आप एक वन पेज का भी पावर अगर उसको यूज़ करेंगे ना, तो वो बैकलिंक बैकलिंक ज़रूरत होता है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं होता, ठीक है। ऐसे ऐसे कीवर्ड को आप अगर टारगेट करेंगे तो देखेंगे कि ये जो साइट है ये कीवर्ड को कैसे टारगेट कर रहा है, ये वाला कीवर्ड को। तो आप देखेंगे ये वाला कीवर्ड को टारगेट ही नहीं कर रहा है, फिर भी रैंक कर रहा है। यही कीवर्ड रिसर्च का खासियत है। अगर आप, अगर आप लॉन्ग टेल कीवर्ड को अच्छे से अच्छे से पकड़ेंगे ना, तो उसका भी ऑन पेज seo अच्छे से करेंगे तो आपको हाई क्वालिटी और बैकलिंक में ज़्यादा इन्वेस्ट करने का ज़रूरत नहीं पड़ता, ईजिली रैंक कर जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग आइडिया पा चुके होंगे कि एक कीवर्ड को कैसे हम लोग फाइंड करें और नीच भी कैसे फाइंड करें, लो कॉम्पिटिटिव साइट भी हम लोग कैसे ये करें, फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर ये video आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, अगर और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिए तो पिछले जो आ, अगर फर्दर हम लोग video बनाएंगे तो आपके सामने वो ज़रूर शो हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए।